Good morning friends, welcome to treasure of study. आज है 17 मई 2020 और 17 मई से Current Affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 16 मई को अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस मनाया गया है। ये मनाया कब जाता है? ये हर साल मई महीने के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है और इस साल जो मई महीने में तीसरा शनिवार पड़ा है वो कब पड़ा है? 16 तारीख को। ये किसके सम्मान में मनाया जाता है? तो अमेरिका सशस्त्र बल में जितने भी पुरुष और महिला काम करते हैं उनके सम्मान में ये मनाया जाता है। अब बात है अमेरिका की, तो अमेरिका के बारे में जानते हैं। अमेरिका की कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी। अमेरिका के प्रेजेंट टाइम के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका की करेंसी है अमेरिकी डॉलर। अच्छा, जिस तरीके से भारत में 28 राज्य हैं उस तरीके से अमेरिका में कितने राज्य हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। आपको कमेंट करके बताना है कि अमेरिका में राज्य कितने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा इसमें है, किसने आदिवासी युवाओं को कुशल बनाने के लिए गोल कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो अभी गोल कार्यक्रम का शुभारंभ किया है हमारे प्रेजेंट टाइम के केंद्रीय जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने। अर्जुन मुंडा ने गोल कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। अब इस जो ये गोल है इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी भी फुल फॉर्म है, इसकी फुल फॉर्म है गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स। क्या है? Goal going online as leaders. इसका शुरुआत किया है अर्जुन मुंडा ने और इन्होंने फेसबुक इंडिया के साथ मिलकर इसका शुभारंभ किया है। तो फिर बात है फेसबुक की, तो फेसबुक के अभी सीईओ कौन है? मार्क जकरबर्ग हैं। और फेसबुक का हेडक्वार्टर कहाँ है? कैलिफोर्निया, अमेरिका में। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, किसने M I R A H D COVID nineteen dash dashboard launch किया है? तो अभी आईआईटी गांधीनगर ने M I R A H D COVID nineteen dashboard launch किया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है ये वायरस जो अभी कोरोना वायरस फिलहाल फैला हुआ है इसके बारे में सभी महत्वपूर्ण जानकारी सभी को प्रदान करेगा। अगला क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने एनबीटी की कोरोना स्टडीज श्रृंखला के साथ नए टाइटल लॉन्च कर दिए हैं? तो अभी हमारे प्रेजेंट टाइम के M H R D minister Ramesh Pokhriyal Nishank ने एनबीटी की कोरोना स्टडीज़ के साथ नए टाइटल लॉन्च किए हैं। रमेश पोखरियाल निशंक हमारे एम प्रेजेंट टाइम के केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं ये हैं रमेश पोखरियाल निशंक। अब इन्होंने एनबीटी के टाइटल लॉन्च किए हैं। तो एनबीटी की फुल फॉर्म क्या है, एनबीटी के बारे में जानते हैं। एनबीटी की फुल फॉर्म है national book trust of India. इसके प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष कौन हैं? गोविंद प्रसाद शर्मा। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन करते हैं, हाल ही में देवेश राय का निधन हो गया है। देवेश राय कौन थे? तो ये एक लेखक थे, ये बंगाली भाषा के एक लेखक थे। इन्होंने एक उपन्यास लिखा था टीस्टा परेर ब्रिटांटो, जिसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो इसलिए आप ये क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने कोरोना योद्धाओं के लिए थर्मल कोरोना कॉम्बैट हेडगियर नामक एक नया उपकरण लॉन्च किया है? तो अभी दिल्ली पुलिस ने कोरोना योद्धाओं के लिए एक थर्मल कोरोना कॉम्बैट हेडगियर एक उपकरण लॉन्च किया है। इसका प्रयोग क्या है? ये जो है ये पुलिसकर्मियों को 10 से 15 मीटर की दूरी से ही बड़ी संख्या में लोगों का तापमान पता करने में मदद करेगा। यानी अगर इसको पुलिस पहन के रखेगी तो उन्हें 10 से 15 मीटर की दूरी पर ही किसी भी व्यक्ति का तापमान यानी उसका टेम्परेचर पता चल जाएगा। इसको शुरू किया है दिल्ली पुलिस ने। तो दिल्ली पुलिस का जो आदर्श वाक्य है वो क्या है? शांति, सेवा, न्याय। हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसके साथ मिलकर पश्चिम बंगाल में सिंचाई सेवाओं में सुधार के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी केंद्र सरकार और पश्चिम बंगाल सरकार ने एआईआईबी के साथ मिलकर एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं सिंचाई सेवाओं के सुधार के लिए। अब बात है एआईआईबी की, तो एआईआईबी के बारे में जानते हैं। एआईआईबी की फुल फॉर्म क्या है? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी इन्होंने बात है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के प्रेजेंट टाइम के मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी। और राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाल ही में किस राज्य ने आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना का शुभारंभ किया है? तो अभी गुजरात गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना का शुभारंभ किया है। इसके तहत होगा क्या? इसके तहत एक लाख रुपए तक का गारंटी रहित ऋण ऋण प्रदान किया जाएगा। यानी जो लोग हैं जो अपना व्यवसाय चलाते हैं उन्हें एक लाख एक लाख तक का लोन मिलेगा बिना किसी गारंटी के। अब बात है गुजरात की, तो गुजरात के बारे में जानते हैं। गुजरात की कैपिटल क्या है? अहमदाबाद है। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं ये है विजय रूपानी। गुजरात के प्रेजेंट टाइम के राज्यपाल यानी गवर्नर कौन है? तो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, हाल ही में जी ट्वेंटी देशों के virtual trade and investment ministerial बैठक के दूसरे संस्करण में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो अभी जी ट्वेंटी देशों की एक बैठक आयोजित हुई, वर्चुअल ट्रेड इन्वेस्टमेंट मिनिस्ट्रियल बैठक। इसका जो भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया वो हमारे केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल जी ने किया। अच्छा, ये बैठक हुई कहाँ पे, इसकी अध्यक्षता किस देश ने की? तो इसकी अध्यक्षता की थी सऊदी अरबिया ने। तो सऊदी अरब अरबिया के प्रेजेंट टाइम के वाणिज्य मंत्री कौन हैं? माजिद अल कासबी। अगला क्वेश्चन करते हैं। हाल ही में इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट कब मनाया गया है? तो अभी इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट मनाया गया है 16 मई को। 16 मई को दो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं। पहला अमेरिकी सशस्त्र सेना बल दिवस और दूसरा इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट। ये मनाया क्यों जाता है? तो लाइट का जितन जिन जिन भी क्षेत्रों में भूमिका रहती है, जैसे विज्ञान, संस्कृति, कला, शिक्षा, जिन जिन क्षेत्रों में उसकी भूमिका रहती है उसको याद करने के लिए ये मनाया जाता है। इसको मनाता कौन है? तो इसे यूनेस्को इसको मनाता है। अच्छा, यूनेस्को के अभी प्रेजेंट टाइम के महानिदेशक कौन है? तो आद्रे अजोले प्रेजेंट टाइम के यूनेस्को के महानिदेशक हैं। अब आपने हमने हमने जो लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपने आंसर बताया था वी विद्यावती को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। आज आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया गया है? तो अभी अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया गया है ये आपको कमेंट करके बताना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.